नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। इस समय हमारे साथ मौजूद है पालघर सांसद डॉक्टर हेमंत सावरा जी। जैसे कि आप सभी जानते हैं, विधानसभा_चुनाव का ऐलान हो चुका है और ऐलान होने के बाद अब नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है, नामांकन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। लेकिन चूंकि महायुति हो या महाविकास आघाड़ी, उनके अंदरूनी अपने जो मामले हैं उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी पेचीदगियां है। इसको लेकर पालघर जिले में फ़िलहाल एक नालासोपारा 133 विधानसभा सीट पर ही प्रत्याशी अभी महायुति का डिक्लेयर हुआ है। हम उसी ऑफिस में राजन नाइक जी जो है उनको और अधिकृत प्रत्याशी महायुति ने अपना बनाया है और यहाँ हमारे साथ सांसद महोदय है, इनसे यही चर्चा करते हैं कि क्या कुछ इनकी रणनीति है और किस तरह से ये पूरे चुनाव को देख रहे हैं। सर नमस्कार।
नमस्कार।
सर, अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव गए, आप भारी मतों से जीते हैं। अब विधानसभा_चुनाव है, हर एक चुनाव अलग-अलग होता है, लोकसभा अलग है, विधानसभा अलग है, कितना चैलेंज है?
चैलेंज तो है, लेकिन एक बात निश्चित है कि लोकसभा में जैसे परिवर्तन चाहिए था वैसे लोगों ने बहुत अच्छे मतों के मार्जिन से ये लोकसभा सीट जिताई है। करीब एक लाख तिरासी हज़ार वोटों के से ज़्यादा ये सीट जो है हमने जीती है और इसलिए हमें पूरे छः की छः विधानसभा जो सीट है वहीं पे पूरा लीड है और हम मानते हैं कि ये पूरे छः सीट हम अभी जीत सकते हैं, ऐसा माहौल अभी तक पूरे ज़िले में है।
सर, आपने छः सीट का जो जिक्र किया, मैं उस पर आऊँगा। आप सांसद हैं और आप सांसद होकर आपका ही एक नज़रिया कि ये छः सीट पे क्या होना चाहिए, तो महायुति का जो कुछ अगर उनका सर्वे होगा वो आपके आधार पर ही होगा। आपका क्या कहना है, यहाँ का फॉर्मूला महायुति का सेट हुआ क्या, कौन-कौन कैंडिडेट यहाँ आने वाले हैं कुछ?
ऐसा है कि अभी तक एक सीट डिक्लेयर हुई नालासोपारा की, वहाँ पे हमारे जो ज्येष्ठ सदस्य है, नेता है माननीय नाराज राजन नाइक जी, उनको टिकट मिला है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। बाकी पांच सीटों के ऊपर अभी तक टिकट डिक्लेयर नहीं हुआ है, लेकिन उसकी बातचीत वरिष्ठ लेवल पे चल रही है। महायुति का जो फार्मूला रहेगा, जो सीट जो पक्ष को दी जाएगी, जो उम्मीदवार दी जाएगा, उसका पूरा प्रचार हम करेंगे और यहाँ से पूरे छः की छः सीट चुन के आएंगे, चुन के लाएंगे, ऐसे मुझे विश्वास है।
अभी कैंडिडेट चुनाव में देरी हो रही है, लेकिन फिर भी एक चीज़ हर चुनाव में देखी जाती है कि असंतोष कहीं ना कहीं उभरता है। कुछ अंदरूनी ही लोग हैं, उनका असंतोष होता है या टिकट की उम्मीद होती है, चाहत होती है, तो ऐसे कौन कौन से लोग हैं चिन्हित किए हैं, क्या उनमें उनसे सामंजस्य बिठाया जा रहा है क्या पार्टी की तरफ से?
बिल्कुल ऐसा है कि हर एक जगह पे तीन से चार जन इच्छुक है, रहते हैं, लेकिन टिकट तो एक ही को मिलता है। लेकिन फिर भी जिसको टिकट मिलेगा उसके बाद जो जो इच्छुक रहेंगे वो सब पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ता रहेंगे। उनको वरिष्ठ लेवल पे और हम भी आ, उनसे उनको मिलेंगे और समझाएंगे और मुझे विश्वास है कि वो भी ज़ोर से चुनाव के प्रचार में जुट जाएंगे और जो उम्मीदवार दिया जाएगा, जो पार्टी का दिया जाएगा, जिस पार्टी का होगा उसका उसका प्रचार करके उसको जिताने की कोशिश करेंगे।
राजन नाइक जी जिनको उम्मीदवारी मिली है, 2014 में उम्मीदवारी मिली थी, हारे थे, 2019 में उम्मीदवारी नहीं मिली और अभी चौबीस में फिर से उम्मीदवारी मिली। कितने चांसेज है जीतने के, क्या आ, आपके आपको लगता है?
मुझे लगता है कि राजन नाइक जी के जीतने का जो परसेंटेज है वो एक हज़ार एक टका है। हम देख सकते हैं कि करीब सत्तर हज़ार से ज़्यादा लीडिंग हमें नालासोपारा से मिली है। लोकसभा में हम उसी के वोटों के बलबूते के ऊपर हमारी मार्जिन बढ़ गई थी और इसलिए 2014 में जितने कार्यकर्ता हमारे पास थे उससे 100 गुना ज़्यादा अभी कार्यकर्ता हमारे पास है और इसलिए 2019 में अगर उम्मीदवार नहीं भी मिली होगी, उसके बावजूद अभी यहाँ का माहौल काफ़ी अच्छा बन गया है। सभी कार्यकर्ता चाहता है यहाँ परिवर्तन चाहिए और इसलिए इस बार राजन नाइक जी बड़े अच्छे वोटों से चुन के आएंगे।
अगर vasaivirar की बात की जाए तो सर, vasaivirar के लोगों का जो एक मानसिकता है, केंद्र में नरेंद्र मोदी और स्थानिक लेवल पर hitendrathakur अप्पा हमें चाहिए, तो ये फैक्टर जो है आपको कहाँ तक इफेक्ट करेगा और इस फैक्टर से बीजेपी अपने आप को कहाँ तक बाहर निकाल पाएगी?
अभी जनता चाहती है कि परिवर्तन होना चाहिए। अभी ये फार्मूला नहीं चलने वाला है क्योंकि अभी लोगों को विश्वास हो गया है कि अभी विकास चाहिए। जो कुछ हम देख सकते हैं कि 30-35 सालों से यहाँ पे जो स्थानिक लोग हैं वो, वो विकास नहीं कर पाए हैं। चाहे गटर हो, मीटर हो, लाइट हो, बिल्डिंग हो, उस उनकी जो बेसिक सुई सोई सुविधा है जो मिलनी चाहिए वो अभी तक नहीं दे पाए हैं। और इसलिए हमें विश्वास है कि हम लोगों में इतना विश्वास देंगे कि लोग हमें जिताएंगे और उनको भी लगेगा अगर उन्होंने यहाँ के आमदार राजन नाइक जी को चुन के दिया तो निश्चित तौर पे हम विकास करके दिखाएंगे और जल्द ही उनको सामने दिखने दिखेगा।
सर, आप अति विश्व अति आत्मविश्वास में दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बहुजन विकास आघाड़ी है, उनका ये दावा रहता है कि यहाँ उनके ऊपर आरोप लगता है वो विकास नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनका ये कहना रहता है पलटवार में कि विकास हम नहीं कर रहा तो कौन कर रहे हैं, विधायक हमारे हैं, फंड लाने का काम मान म्यूनसिपाल्टी हमारी है, तो ये काम हम ही कर रहे हैं, तो विपक्षियों का ये आरोप गलत है। तो इस बार आपके मुद्दे क्या है कि जिस पे उनको आप सही मायने में टारगेट कर पाओ और अपने वोटर को समझा पाओ?
अगर वो बोलते हैं कि विकास किया है उन्होंने, तो चाहे महानगर पालिका के किसी भी क्षेत्र में जाइए, किसी भी गली में जाइए, आप देखेंगे हर गटर का समस्या है, हर सोसाइटी की लाइट लाइट की समस्या है, हर सोसाइटी में पानी की समस्या है, रोड की समस्या है, वहाँ पे जो बेसिक एमिनिटीज़ मिलनी चाहिए, जो अभी 41 बिल्डिंग का मुद्दा अभी उठाया गया है, वो उनको परमिशन किसने दिया? जब 41 बिल्डिंग बन बन रही थी तो नगर पालिका क्या कर रही थी? ये सब सब चीज़ें लोगों को अभी पता चल गई है और इसीलिए मैं मानता हूँ कि लोग अभी चाहेंगे कि उनको विकास जो कर पाएगा उन्हीं के पारडे में ये उनका वोट जाएगा और इसे मुझे लगता है कि राजन नाइक जी जीतेंगे।
तो जाते जाते ये मान ले कि एक ही लोगों का बदलाव ही लोगों की सोच है।
बिल्कुल, अभी बदल होगा, परिवर्तन होगा।
तो ये हम बात कर रहे थे सांसद हेमंत सावरा जी से, और इनका कहना है कि ये नालासोपारा 133 133 विधानसभा जो सीट है, यहाँ 132 विधानसभा नालासोपारा, यहाँ बीजेपी की जीत हर हाल में होगी। इनका ऐसा विश्वास, बल्कि अति आत्मविश्वास है, क्योंकि नहीं इन्होंने सौ टका नहीं एक हज़ार टका कहा है, इसके लिए हम अति आत्मविश्वास कर रहे हैं। और देखेंगे चुनावी माहौल है, चुनाव में चुनावी ऊँट किस करवट बैठता है, यह तो एक दिन का जो राजा, मतदार राजा जो अपना जब वोट डालकर निकलता है तभी मालूम पड़ता है। हम शुभकामना देंगे भारतीय जनता पार्टी को और हम भी ये दुआ करेंगे कि इनका कैंडिडेट चुनकर आए। अगर बदलाव होता है और कुछ विकास की बात होती है, विकास होता है तो किसको ना नागवार गुजरेगा। विकास हमेशा सबको चाहिए। आज के लिए हम यहीं पे रुकेंगे, लगातार बने रहिए हमारे साथ ऐसी कवरेज के लिए। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।